इस वीडियो इस स्पॉंसर्ड पाए नौप्रभाइट ताइम्स दोस्तों मेरा नाम है राउल आप देख रहे हैं ग्याजिट सब स्वागत है आपका हमारे एक और नए वीडियो में जैसा कि आप देख सकते हैं आज मैं आपके लिए लेकर रहा हूं वर्फट डिल्माइट क चले शुरू करते हैं तो जैसा कि आप देख सकते हैं फ्रेंट में इसके ब्रांडिंग ली गई है इसका मॉडल नंबर है dm5.os एक्शली यह माइक मैंने आफ्लाइन मार्केट से कुछ 12 रुपे में लिया है अगर मुझे इस माइक के कहीं बिलिंक अगर ऑनलाइन किसी भी वेबसेट में मिलते हैं तो मैं इसे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जरूर दूँगा जैसे कि आप एक साइड में देख सकते हैं यह कंप्लेटली मेड इन चाइना प्रोड़क्ट है और इस तरफ देख सकते हैं आप इस बॉक्स पर पूरी इसकी डिटेल जी गई है आप च जो कि कंप्लेटल बपर ग्राप्ड है और माइक की बिल्ड क्वालिटी की बात देख सकते हैं यह वारफिडल का ब्रैंडिंग की है और यह ऑन आफ का स्लाइड बटन दिया हुआ है जिसको आप इजली स्लाइड करके ऑन या आफ कर सकते हैं इसमें एक्सलार पोर्ट दिया तो रखते हैं माइक को साइड में और बढ़ते हैं अगले कंटिंट की तरफ जैसा कि आप देख सकते हैं यह एक्सलार केबल दिया हुआ है जो कि आराउंड तीन से चार मिटर का होगा और इसकी वायर क्वालेटी काफी अच्छी भी है और इस माइक के साथ एक्सलार पोर्ट भी मिलता है जिसको आप डियाटली माइक से कनेक कर सकते हैं या वायर की तरू भी कनेक कर सकते हैं तो जैसा कि आप देख रहे होंगे यह एक 3.5 mm जैक है यह एक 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 एक्सलार टू 3.5 mm कनवर्टर भी है जिसको आप इजिली किसी भी कंप्यूटर है मोबाल से कनेक कर सकते हैं और इसमें कुछ पेपरवर्क भी दिया गया है जिसमें इस माइक की सारे डिटेल्स दी गई हैं अगर आप इस डिटेल्स को पढ़ना चाहते हैं तो इस वीडियो को बीच में भी पॉस करके यह वीडिटेल्स पढ़ सकते हैं तो दोस्तों हम फिर से बढ़ते हैं हमारे माइक की तरफ अगर आप इस माइक को अफले स्मार्टफोन के साथ यूज़ करना चाहते हैं तो आप यह और यूस प्लेटर भी ले सकते हैं जैसा कि आप देख सकते हैं इसमें दो पोड दिये रहे हैं एक हेड़फोन के लिए है और एक माइक के लिए दिया है यह और आपको किसी भी वेबसाइट पर दोसों से थीन सो के आस्परस मिल जाएगी अगर आप इसे लोकल मार्केट में ढूंदते हैं आपको ज्यादा सौरब में आपके अगर आपके कम्पूटर में एक्ट्रा पोड नहीं दिये हुए माइक आपको बता देना चाहता हूं कि इस वीडियो में अब तक आपने जो भी ओडियो सुना है यह इसी माइक से रिकॉर्ड हुआ है तो आप इस माइक के ओडियो को कम्पेर कर सकते हैं और यह ओडियो को मैंने जड़ा भी एडिट नहीं किया है तो दोस्तों आज के वीडियो म अचै कर दोस्तों आपियो में और यह वीडियो है